जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Box Office पर इस समय वैसे तो हर एक मूवी ठंडी पड़ चुकी है। National Cinema Day के कारण जो टिकटों की दरों में कमी आई थी, उस चीज़ ने भी कई सारे प्रोड्यूसर्स की, डायरेक्टर्स की आंखों खोल के रख दिया है। जिस तरीके से लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ी है, उसको देखते हुए ऐसा लग रहा था कि सिनेमा मालिकों ने तय कर लिया था टिकटों के रेट अब सिर्फ ऊपर ही जाएंगे। मतलब सम्राट पृथ्वीराज जैसी मूवी जब टैक्स फ्री हुई हमारे प्रदेश में, उसके बाद भी टिकटों के रेट डेढ़ सौ दो सौ रुपये ही थे। तो ऐसे में एक मन में सवाल ज़रूर आता था कि भाई जब तारे ज़मीं पर टैक्स फ्री हुई थी ना, तो वो मूवी ने मूवी मैंने कुछ पच्चीस या तीस रुपये में देखी थी। मतलब उस समय सत्तर रुपये का टिकट हुआ करता था, तो टैक्स फ्री होने के बाद कुछ मतलब ऐसी पच्चीस तीस या पैंतीस रुपये की हो गई थी। लेकिन आज की डेट में अगर कोई मूवी का टिकट दो सौ रुपये है और टैक्स फ्री मूवी हो जाती है ना, उसके बाद भी उसकी टिकट दर उसी के आसपास रहती है। तो वो एक गणित है जो मुझे समझ में नहीं आता है, शायद मैं उसको समझने के लिए काफ़ी नहीं हूँ, आप लोगों को समझ में आता हो तो comment सेक्शन में समझाइएगा। लेकिन आज की डेट में हम देख रहे हैं कि ऐसा अमूमन होता है कि रेट कम नहीं होते। लेकिन National Cinema Day के कारण भाई टिकटों के दर कम हुए, पचहत्तर रुपये हुआ, बम्पर टिकटों की सेल देखी गई। उसके बाद मेकर्स ने तय किया कि भैया सौ ही रुपये टिकट के रख दो, चाहे चुप हो, धोखा हो, या फिर अपनी वो एक मूवी आई थी ना कौन सी, ब्रह्मास्त्र हो, इन सभी टिकटों मूवीज़ के टिकटों की जो दर थी वो सौ रुपये कर दी गई। अब ऑब्वियस सी बात है, कई सारे सवाल उसके बाद में जो यूज़र्स थे उठाने लगे कि भाई ये डिसीजन पहले ही ले लिया होता। मतलब आप एक ही आदमी को अगर लूटने के पीछे पड़े रहोगे तो फिर चार लोगों को आप कैसे लूट पाओगे? आपका ध्यान तो एक ही की तरफ लगा है। अब जरा देख लेते हैं कि Box Office पर कौन सी मूवी ने कैसा परफॉर्म किया है। आज की तारीख में दर्शकों को सिनेमाघरों से तीन चीज़ों की अपेक्षा रहती है। एक, दिखाई जा रही फिल्म बेहतर हो। दूसरा, बहुतायत जनता उससे सहमत भी हो। तीसरा, फिल्म के टिकटों की कीमत आम दर्शकों के भी बजट में हो। अब लाइगर जैसी फिल्म बनाकर ढाई सौ रुपये के टिकट बेचे जाएंगे तो भला किस वजह से दर्शक सिनेमाघर में आना चाहेंगे? और जब आप लगातार लाइगर जैसी बकवास फिल्मों को पैसे की ताकत के दम पर उसके मास्टरपीस होने का भ्रम फैलाते रहेंगे तो इस चक्कर में कभी-कभार अच्छी फिल्में भी धारणाओं का शिकार होकर तबाह हो ही जाएंगी। वैसे सितंबर का चौथा शुक्रवार फिल्म बिजनेस के लिहाज से बॉलीवुड की आंखें खोलने वाला दिख रहा है। अभी National Cinema Day गया है, इस मौके पर तमाम थिएटर्स और मल्टीप्लेक्सेस में टिकटों की दर कम, कम कर दी गई थी। प्रीमियम के टिकट पचहत्तर रुपये में उपलब्ध थे और सिनेमाघरों में चुप the revenge of artist के रूप में एक बेहतर थ्रिलर का विकल्प भी दर्शकों को मिला। आर बाल्की ने चुप के लिए जो फ्री व्यू का प्रमोशनल फंडा अपनाया था, उसने पहले ही चुप के पक्ष में एक पॉजिटिव अप्रोच, पॉजिटिव माहौल बनाकर तैयार कर दिया था। National Cinema Day पर टिकटों के दामों में जबरदस्त कटौती दिखी तो उसके अच्छे नतीजे अब सामने हैं। एक लंबे अरसे के बाद पहले दिन चुप जैसी मध्यम स्केल की फिल्म के लगभग सभी शोज हाउसफुल हैं, वो भी एडवांस बुकिंग में। अब देखिए, कई सारे एनालिसिस में देखा गया है कि दिल्ली, एनसीआर और मुंबई जैसे कुछ शहरों में एडवांस बुकिंग चेक करने पर कि एक दो सीटों को छोड़ दिया जाए तो शोज लगभग हाउसफुल थे। एग्जाम्पल के लिए नोएडा के व्यस्ततम सेक्टर अठारह में भी एक मल्टीप्लेक्स में देर रात का आखिरी शो भी पूरी तरह से लगभग लगभग हाउसफुल ही था।
कुल मिलाकर तमाम चीज़ों की वजह से आर बाल्की की लॉटरी लगती दिख रही है और माना जा रहा है कि वे हिंदी सिनेमा के सबसे खराब कारोबारी दौर में बहुत आसानी से अपनी फिल्म को कामयाबी के रास्ते पर चढ़ता देखेंगे। वैसे भी ट्रेड सर्कल में पहले दिन फिल्म का अनुमानित कलेक्शन अपेक्षाओं से बेहतर ही नजर आ रहा है। जिन थिएटर्स में चुप दिखाई जा रही है उसके बाहर टंगे हाउसफुल के दुर्लभ पोस्टर बॉलीवुड को काफ़ी कुछ समझाइश दे रहे हैं। फिल्म बिजनेस में लगे हुए स्टूडियोज, डिस्ट्रीब्यूटर्स, एग्जीबिटर्स की आंखें खोलने वाली समझाइश भी हम इसे मान सकते हैं। सवाल सिर्फ फिल्म के कंटेंट भर का नहीं है। कंटेंट बेहतर होगा तो मूवी लोग देखने के लिए जाएंगे, सफल हो सकती है, लेकिन ये सिर्फ पहली शर्त है। मगर फिल्म को बेचने के तरीके और टिकटों की कीमत का भी फिल्म बिजनेस में एक बहुत बड़ा योगदान रहता है। लोग किसी फिल्म के लिए 500 या 1000 रुपये खर्च कर देंगे, लेकिन अगर उन्हें कंटेंट ही बेहतर ना मिले तो अगली बार ज़रूर उस पर सोच विचार करेंगे। और ढर्रे पर कंटेंट मिलता रहा तो भला कोई 500 या 1000 रुपये खर्च क्यों ही करने जाएगा। सिनेमाघरों में दर्शकों की संख्या बढ़ाने के फॉर्मूले में कोई ये सवाल नहीं है, लेकिन वाजिब दर में टिकटों का होना दर्शकों के लिए ज़रूरी है, तभी वो लोग थिएटर तक आएंगे। नेशनल सिनेमा डे पर वो दिख गया है कि भाई किस तरीके से इस चीज़ को कैश किया जा सकता है, वो भी उस कंडीशन में जब हिंदी के व्यापक बेल्ट में सिंगल स्क्रीन लगभग खत्म हो चुके हैं। कभी यहाँ पर दर्शक 10 से 25 रुपए में फिल्म देख लिया करते थे। मल्टीप्लेक्स में टिकटों की कीमतें बहुत ज़्यादा रहती थी। जब तक ओटीटी का विकल्प मौजूद नहीं था, भीड़ मजबूरी में सिनेमा के लिए आधी जाती थी, मगर अब दर्शकों के पास फिल्मों को देखने के लिए ज़्यादा सुलभ और बहुत आसान माध्यम उपलब्ध है, और वो भी बहुत सोच समझकर विचारक सिनेमाघरों के लिए किसी फिल्म को देखने पहुंचते हैं। दक्षिण में सिंगल स्क्रीन की मौजूदगी और टिकटों का सस्ता होना कारोबार के रूप से एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो वहाँ पर बड़ा बिजनेस होता है। लेकिन सवाल यही कि क्या बॉलीवुड नेशनल सिनेमा डे पर टिकटों में रियायत और चुप की मार्केटिंग से कोई सबक सीखने की दिशा में आगे बढ़ेगा? अगर बॉलीवुड ने कुछ नया सीखा तो निश्चित ही आने वाले समय में इसके नतीजे बेहतर निकलेंगे और हिंदी बॉक्स ऑफिस के सामने दर्शकों की लंबी लंबी कतारें होंगी। कंटेंट तो हमेशा से किंग रहेगा ही, उसे कभी भी अनदेखा नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ और फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर काम किया जाना ज़रूरी है, जिससे कि मूवी की जो लॉन्ग रन है उसमें उसको फ़ायदा ज़रूर होगा। आप लोग इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरी सुनी फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।